जय हिंद defence aspirants, welcome back again. This is Divyanshu Pandey. Multinational exercise Milan 2024 की शुरुआत हो चुकी है। तो चलिए जानते हैं कि ये मिलन एक्सरसाइज है क्या। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि हमारी भारतीय नौसेना दो साल में एक बार Multinational Exercise Milan को कंडक्ट करवाया करती है। इससे पहले ये एक्सरसाइज 2022 में आपके कंडक्ट करवाई गई थी और अब 2024 में ये एक्सरसाइज 19 फेब से लेकर 27 फेब तक आपकी कंडक्ट होगी, जहां पर पूरे आपके 9 दिन में जो आपकी ये मेगा नेवल एक्सरसाइज है वो भारत के बे ऑफ बंगाल विशाखापत्तनम में कंडक्ट करवाई जा रही है। और इस एक्सरसाइज में टोटल 50 कंट्रीज की नेवीज आपकी पार्टिसिपेट कर रही हैं, जिससे कि जियोपॉलिटिकल इन्वायरमेंट में मैरीटाइम सिक्योरिटी को बेहतर बनाया जा सके। मैं आपको बताता चलूं, जो विशाखापत्तनम है वो हमारे इंडियन नेवल Indian Navy का जो है ईस्टर्न नेवल कमांड है और इसी कमांड से हम बे ऑफ बंगाल और इंडियन ओशन की सुरक्षा किया करते हैं। अभी हम सभी देख रहे हैं कि रेड सी में किस प्रकार से हालात बने हुए हैं और Arabian Sea, Gulf of Aden की तरफ भारतीय नौसेना ने अपने टोटल 10 वॉरशिप्स को भी डिप्लॉय किया हुआ है। तो इस कारण से जियोपॉलिटिकल इन्वायरमेंट में सभी फ्रेंडली फॉरेन कंट्रीज की सहायता लेते हुए हम इस प्रकार के एक्सरसाइज को कंडक्ट किया करते हैं। इस एक्सरसाइज में America, Japan, Australia, France, Bangladesh, South Korea, Vietnam, Indonesia, Malaysia जैसे अन्य तमाम देशों की नौसेनाएं पार्टिसिपेट कर रही हैं। और इस बार इस एक्सरसाइज का ट्वेल्थ एडिशन कंडक्ट करवाया जा रहा है। तो एडिशन ज़रूर आपको पता रहे, क्योंकि एडिशन से रिलेटेड क्वेश्चन किस प्लेस में हो रही है वहां से संबंधित क्वेश्चन ज़रूर पूछे जाते हैं। एक्सरसाइज में टोटल 15 वॉरशिप्स और 1 मैरीटाइम पेट्रोल एयरक्राफ्ट हमारे फ्रेंडली फॉरेन कंट्रीज के पार्टिसिपेट कर रहे हैं। और साथ ही साथ अगर हम बात करते हैं भारतीय नौसेना की, तो भारतीय वायुसेना ने, भारतीय नौसेना ने अपने कई एयरक्राफ्ट्स को, अपने कई वॉरशिप्स को इसमें आपका उतारा है। जैसे कि टोटल 20 शिप्स, जिसमें एयरक्राफ्ट कैरियर आईएनएस Vikrant और आईएनएस Vikramaditya दोनों शामिल हैं। तो देखिए हमारे दो सबसे बड़े एयरक्राफ्ट कैरियर हैं, Vikramaditya और Vikrant, तो दोनों को इसमें आपका लगाया गया है। Vikramaditya को हमने रशिया से लिया है और Vikrant को हमने स्वतः ही बनाया है और 2022 में इसको कमीशन करवाया था। साथ ही साथ and nearly 50 aircraft including MiG 29 K, L C A Tejas, Poseidon eight I long range maritime reconnaissance aircraft, anti submarine warfare aircraft, ये सभी आपके शामिल हैं। और इन सभी एयरक्राफ्ट और हमारे जितने भी डिफेंस इक्विपमेंट्स हैं उनके चलते इस एक्सरसाइज को संभव किया जा रहा है। इस एक्सरसाइज में टोटल दो फेज हैं। पहले फेज को नाम दिया गया हार्बर फेज, तो हार्बर फेज 19 फेब से लेकर 23 फेब तक आपका चलेगा और इसके बाद सी फेज 24 फेब से लेकर 27 फेब तक आपका चलेगा। यानी कि किस प्रकार से डॉक में एक्सरसाइज करनी है और किस प्रकार से सी एरिया में एक्सरसाइज करनी है, इस पर सभी देश एक साथ आपके आए हुए हैं। मिलन एक्सरसाइज का एम यही है कि हम 2024 में अपने रीजनल कोऑपरेशन को स्ट्रेंथन करें, मैरीटाइम सिक्योरिटी को एनहेंस करें और इंटरऑपरेबिलिटी और अंडरस्टैंडिंग के साथ सभी देशों की नौसेनाओं के साथ हम भाग लें और एक्सपर्टाइज को भी शेयर एक दूसरे के साथ करते जाएं। मिलन नेवल एक्सरसाइज की हिस्ट्री की बात करें तो ये एक्सरसाइज सबसे पहले 1995 में स्टार्ट हुई थी, जहां पर भारत, इंडोनेशिया, सिंगापुर, श्रीलंका और थाईलैंड एक साथ रहते थे और उस समय भारत अपना लुक ईस्ट पॉलिसी आपका चला रहा था। और टेंथ एडिशन तक यानी कि एक से लेकर दसवें एडिशन तक जो है ये exercise Andaman and Nicobar command, जो कि भारत का एकमात्र ट्राई सर्विसेज कमांड है, वहां पर इस एक्सरसाइज को कंडक्ट किया जाता था। लेकिन 2022 से इसकी लोकेशन चेंज करके विशाखापत्तनम आपका किया गया है और बे ऑफ बंगाल के पास इस एक्सरसाइज को कंडक्ट करवाया जाता है, जहां पर सभी देशों की नौसेनाएं एक साथ आई हैं। नौ दिन का ये कार्यक्रम है और ये 27 फेब तक चलेगा। हमारे Indian Navy चाहती है कि हम 2047 तक जो है अपने आप को पूरे तरीके से इंडिजनाइज करें, यानी कि पूरे तरीके से आत्मनिर्भर हम बन सकें। तो उसके लिए सभी देशों का कोऑपरेशन भी भारत को चाहिए और हमें चाहिए कि हम अपने इंडिजीनियस टेक्नोलॉजी को लेकर आगे बढ़ें और इस प्रकार की एक्सरसाइज से भारत अपना दमखम पूरे विश्व को दिखाने में सक्षम होता है। आप सभी defence aspirant SSBCrackExams के इंटरव्यू और रिटन कोर्सेज जैसे कि NDA, CDS, AFCAT, MNS में एनरोल होकर अपने आने वाले एग्जाम की तैयारी जरूर करें। वॉर एट टेन कोड का यूज कर लें, जिससे कि आपको टेन परसेंट का फ्लैट डिस्काउंट हमारे सभी कोर्सेज पर मिलता जाए। जय हिंद।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और SSB Interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।